तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोग से यह कहना चाहते हूं कि अगर आपको मेरा वीडियो ज़रा भी पसंद आता है या और आपको helpful लगता है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें मेरी वीडियो को लाइक करें और अपनी फ्रेंड्स और फैमली के साथ शेयर करना बिल्कुल भी नभूलिए तो चलिए शुरू करते सबसे पहले सारी है मेरे पास यह लाइट ऑलिव ग्रीन की कलर में है यह सार जिस पर रेड कलर में इंब्रॉइडरी हुई है जरी वर्क हुई है और हलके-लके सिक्वेंस का भी यूज हुआ है यह सारी पार्टी वियर है यह मैंने जाटकी.com से लिया हुआ है यह मुझे लगभग 16 या 1700 की यह मुझे पढ़ी थे सारी है इसका बॉर्डर है इसमें छोटे-छोटे स्टोन भी लगे हुए है सिक्वेंस है और जरी वर्क से इसका काम हुआ है कि सबस्क्राइब मैं आचल के साइड से शुरू करते हुआ है यह जो रेट कलर का बॉर्डर है यह आचल के साइड में है आचल में पूरा और लोवर इस तरह का इंब्रॉडर वर्क हुआ है यह रीड कलर के दरेशल्व पले त्रेट से हुआ है वर्क इसमें सिक्वेंस लगी हुए है और यह सारा दो आर्थ है जरी वरक है और सिक्वेंस का वर्क है और यह जो बॉर्डर मिलती है यह आपको दोरों साइट में इस तरह की बॉर्डर मिल जाती है उपर और नीचे नीचे थोड़ी ब्रॉड है यह बॉर्डर और उपर की तरफ थोड़ी पतली है और जहां से स्कर्ट एरिया यह आपका हाफ प्लेन है और हाफ पे वर्क है नीचे जहां से प्लीट बनाते हैं वहां से उपर हाफ प्लेन है और नीचे वर्क है वाकि पूरी सारी ऐसे है यह बहुत ही प्यारी सारी है इसका कलर बहुत प्यारा है और इसका वर्क भी बहुत प्यारा है इसके साथ मुझे मिला था यह डेड कलर का ब्लाउज पीस जो कि मैंने स्टिच किया हुआ है इसके स्लीव पे इस तरह का वर्क मिल जाता है सेम जैसा बॉर्डर पे है वैसा ही वर्क यह फ्रंट पे इस तरह का वर्क है और इसके बैक पे भी वर्क भी जाता है इसने मैंने इस तरह का लटकन लगाया हुआ है आपको जैसा पसंद आपको अचा लगा सकते हैं यह सारी बहुत ही प्यारी है पार्टी भी है बहुत ही प्यारी न्यूली ब्राइड है तो आपके लिए भी यह पर्फेक्ट है सारी नेक्स्ट है मेरे पास येलो कलर की सारी यह नेट पर है यह मैंने मीशों से लिया था यह अंडर 600 की है है यह सारी बहुत ही प्यारी है हल् however की फंक्षन मे कि इसतर पैनिंग बहुत प्यारा लगेगा एक настолько यह बीलिए है है जहां हoga से उसंवा यह आता है प्लीट सवाला पारड वहां पे हाफ उपर बेन हो नीचे इस तरह का छेट वर्क हुए है ह benut Vert Velik और आचल में पूरा भरा हुआ वर्क है इस पे चारों तरफ इस तरह का बॉर्डर है धागे से ही बना हुआ वर्क है यह थागे से हुआ है थ्रेड वर्क पूरी साड़ी पे थ्रेड वर्क है आचल पर भी ऐसा ही सेम बॉर्डर है यह बहुत ही प्यारी और नेट में है तो बिल्कुल लाइट वेट है तो फिर अगर आप सारी कम पहनते हैं तो कैरी करने बहुत ही हो जाता है बहुत मुझे तो एक दो बार भी आप पहनते हैं अगर इसे अपके लिए वर्थ हैं इसके साथ मुझे ये येलो कलर का प्लेइन ब्लाउस पीस मिला था जो की बैंगलोरी सिल्क फैब्रिक में था ये मैंने खुदी सीला हुआ हाफ स्लीव है ये आप जैसा भी डिजाइन चाहें तो वैसे बना सकते हैं मैंने मीशों से एक पिंक कलर का ब्लाउस लिए वह था जिसको मैंने आपके साथ शेयर भी किया और मुझे उसकी डिजाइन बहुत पसंद आ थी तो मैंने इस पर वैसा ह लिए है कि मैं अपनी कपड़े खुदी सिलती हूं तो मुझे जो भी पसंद आता मैं वैसे डिजाइन पुदी कर लेते हैं कि प्लेन फैब्रिक है इसे आप चाहें तो इस तरह से डिजाइन करके डिजाइनर ब्लाउस का लुप दे सकते हैं कि नेक्स्ट मेरे पास पिंक कलर की सिल्क में है सारी यह लेन है कि बॉर्डर है इस पर हलका है यह मैंने मिंत्रा से लिए हुआ था यह मुझे एट हंडेड के नियर अबाउट की पड़ी थी इसका कलर ने amarlaorm सब्सक्रा पर यह अल्बर तरह से आपको इसा पॉर्डर मिल जाता वारा सारी बिल्कुल प्लें ऐसे यह करने पर बहुत प्यारी लगती है यह इसका आचल का पार्ट है आचल पर ऐसे ही बॉर्डर है आपको चारो तरफ से ऐसी बॉर्डर में जाती है लेस वाली बॉर्डर है जरी वाली बीदिंग वाली जो बनारसी वाली लेस है पुरी सारी आपको प्लेन मिलती है कि यह सारी पहने में बहुत प्यारी लगती है यह भी मस्ट ट्राइए आप इसे जरूर से एक बार ट्राइए कर सकते हैं यह आपको कई सारे वेबसाइट पर आपको अबलेबल मिल जाएगी यह आपको मीशों पर भी मिल जाएगी क्लिप कार्ट पर भी मिल जाएगी मैंने मिंत्रा से लिया हुआ है आप जहां से आप प्राइज आपको जहां से फोड़ेबल लगता है आप वहां से ले सकते हैं इसके साथ मुझे ब्लाउस रिसीव हुआ था यह बनार्सी वाले फैब्रिक में जी मने स्टिच कर लिया है यह बैक पे मैंने इस तरह से बनाया हुआ है यह राउंड शेप आप जैसा पसंद करते हैं वैसा आप स्टिच करा सकतें ब्लाउस को प्लेन्स आरी है और इस तरह की ब्लाउस के साथ बहुत ही खूब्सूरत लगता है इसका लुक बॉल्डह वाली जो प्लें सारी होती हैं डिजाइनर ब्लॉपस्के साथ बहुत ही खुश्बात उसका लूप हो जाता है से नेस्ट है मेरे पास बाउन कलर की सारी है यह सीक्वेंश वाली निया आघक़ सेक्वेंश वार्क तो ट्रेंड में रहे हैं जाहे सब्सक्राइब इसका जो फैब्रिक है यह नेट है और नेट के ऊपर इस तरह से सिक्वेंस वर्क है यह भी मैंने मिंत्रा से लिया हुआ था यह तीखी इमली ब्रैंड का है यह सारी भी आपको कई सारे वेपसाइट पर अबलेबल मिल जाएगी फ्लिपकार्ट पे भी है मेशो पे भी है मिंत्रा पे भी है अमेजन पे भी है तो आपको जहां से सही लगता है आप वहां से ले सकते हैं यह मैंने मिंत्रा से लिया हुआ है सारी हर जगा आपको लगबख सेम ही मिलते हैं कि वही सारे side होते हैं जो हर जग होते हैं तो आपक्समस्यम ही मिलता है लेकिन और करेت हैं डिफ्रेंट vere erfolg साइटे Responsive ये सारी बहुत प्यारी पार्टी बियर है चालर बहुत प्यारा है अачल में पूरा भरा हुआ आपके साइड पेस तरह की पॉमपम वाली लेस मिल जाती है अब बहुत प्वसुरत लगता है यह सारी पहने पर इसका कलर भी बहुत प्वसुरत स्कर्ट एरिया में उपर की तरफ ऐसे प्लेन है और नीचे हाफ सारी में वर्क है ऐसे सेम वर्क है सिक्विंस वाली बड़ी बड़ी सिक्विंस है छोटी छोटी महीन वाली जो सिक्विंस आती है वो नहीं है बड़ी वाली सिक्विंस है बहुत है प्यारा शाइनी लुक आता है पुल पार्टी वियर है ये इसमें बहुत सारे कलर अब लेबल थे जो कलर आपको पसंद आप उस कलर में ले सकते हैं इसके साथ भी मुझे प्लेन ब्लाउस ही रिसीव हुआ था बंगलोरी सिर्क में इसे मैंने जब स्टिच किया तो मुझे मैंने यह वाली लेस लगा करके थ थोड़ा से इसका लूप चेंज कर दिया है बोटनिक मैंने स्टिच किया था इस ब्लाउस को जैसे पहलने पर यह बिल्कुल नेकले जैसे लुक आता तो बहुत प्यारा लगता है अब बैक साइड में मैंने यह इस तरह से लटकन लगाया हुआ है तो यह था में सारियों का कलेक्शन जिसका यह मैं एक पार्ट और बनाऊंगी मेरे पास दो-तिन सारियां और है वैसे तो मैं जादा सारी घंती नहीं हूं तो मेरे पास बहुत जादा नहीं कमी है बट मैंने जो भी प्रोड़क्त लिए हैं तो इसलिए मैं आपके साथ शेय आप चाहें तो ने ट्राइ कर सकती है और मेरे वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज आपना सपोर्ट ऐसे बनाए रखिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए वीडियो को लाइकन शेयर करिए थैक्स वर वाचिंग कर दो आपाना सवक्तुन क कर दिका सवक्ते प्लीज प्लीजर आता है तो पिस को बद Angeb़ें तो खमाहे चैनल प्लीज 115ेड़ा है तो सब्सक्त कर दो昨 दो esca है ऩहाँ? क्मेरा? झाल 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 झाल